सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आपका अपना Mumbai Times. Mumbai Times की रिपोर्ट। ड्रग्स केस में याचिका खारिज होने के बाद जेल में बंद आर्यन खान से मिलने उनके पिता और अभिनेता शाहरुख खान मुंबई की Arthur Road jail पहुंचे थे। पिता और पुत्र के बीच तकरीबन 18 मिनट तक मुलाकात चली। हालांकि जेल प्रशासन नियम के मुताबिक सिर्फ 10 मिनट की मुलाकात की बात मान रहा है। मुलाकात के दौरान शाहरुख खान को देखते ही आर्यन भावुक हो गए। उनके साथ आए जेल के एक संतरी ने उन्हें संभाला और फिर दोनों ने इंटरकॉम पर एक दूसरे से लंबी बात की। आर्यन खान की शाहरुख खान से मुलाकात जेल में बने एक कैबिनेट में हुई है। यहाँ शीशों की एक दीवार के बीच एक तरफ आर्यन खान थे और दूसरी तरफ शाहरुख खान। शाहरुख के साथ उनके स्टाफ के भी कुछ लोग हैं। हालांकि उन्हें शाहरुख के साथ कैबिनेट में जाने की मंजूरी नहीं दी गई थी। जेल सूत्रों की मानो तो पिता को देखते ही आर्यन टूट गए और काफ़ी देर तक रोते रहे। 2 अक्टूबर को गिरफ्तार होने के बाद यह पहली बार है जब आर्यन के परिवार का कोई सदस्य उनसे मिलने पहुंचा है। मुंबई क्रूज ड्रग्स केस में आरोपी अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को हाई कोर्ट से अभी राहत नहीं मिली है। आज उनके वकील की ओर से दायर याचिका को बॉम्बे हाई कोर्ट ने स्वीकार करते हुए मामले की सुनवाई 26 अक्टूबर के लिए टाल दी है। तब तक आर्यन को Arthur Road jail में रहना होगा। मुलाकात के दौरान आर्यन बीच-बीच में कई बार भावुक हो रहे थे। शाहरुख भी बोलते-बोलते कई बार रुके, लेकिन उनके चेहरे से चश्मा नहीं उतरा। जेल सूत्रों की मानो तो बेटे को रोता देख शाहरुख भी अपने आंसू नहीं रोक सके। शाहरुख द्वारा आर्यन का हाल पूछने के बाद दोनों कुछ देर तक शांत खड़े रहे और एक दूसरे को देखते रहे। बातचीत के दौरान आर्यन ने कई बार शाहरुख से I am sorry बोला। इसके जवाब में एक बार शाहरुख ने भी कहा, I trust you. इसके अलावा भी दोनों ने काफ़ी देर तक बात की, लेकिन उसकी डिटेल अभी सामने नहीं आई है। एनडीपीएस कोर्ट में आर्यन की बेल खारिज होने के बाद अब उनके वकील के पास सिर्फ एक हफ्ता बचा है। इस एक हफ्ते में ही वो आर्यन को बेल दिलवाने की पूरी कोशिश करेंगे। दरअसल एक नवंबर से बॉम्बे हाई कोर्ट की दिवाली की छुट्टियां शुरू हो रही है। इसके बाद कोर्ट 14 नवंबर के बाद ही खुलेगी। ऐसे में देखा जाए तो आर्यन की बेल के लिए सिर्फ सात वर्किंग डेज यानी एक हफ्ते का ही वक्त है।